बात करते हैं कि किसी भी व्यक्ति के डेट ऑफ़ birth और नाम से उसके वेल्थ, फाइनेंस, मैरिज लाइफ, उसके हेल्पिंग फ्रेंड, कैरियर के बारे में आप कैसे पता लगा सकते हैं। दोस्तों, ये देखने में थोड़ा आपको ज़्यादा हैवी दिखता होगा, लेकिन ये बहुत इजी है, सिर्फ नंबर का खेल है और उसी नंबर को आपको समझना है और उसको समझाने का कोशिश हम आपको कर रहे हैं। अगर आप इस चार्ट को समझ गए तो आप सिर्फ डेट ऑफ़ birth, जैसे कि आपका डेट ऑफ़ birth कुछ भी हो सकता है, मैंने एक डेट ऑफ़ birth लिया है अठारह चार उन्नीस सौ इक्यासी, इस डेट ऑफ़ birth वाले के लिए मैं निकाला हूं और आपका डेट ऑफ़ birth जो है उस डेट ऑफ़ birth को लिखकर इसे समझकर आप उसके बारे में बना सकते हैं। दोस्तों, ये जो चार्ट है ये एस्ट्रोलॉजी का चार्ट है। ये जो चार्ट है ये है लोसो ग्रिड, एक नंबर सिस्टम का है और इसी चार्ट के हिसाब से हम आपको बताने का कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप ये समझ लें कि ये जो नंबर इसमें है, जैसे आप एस्ट्रोलॉजी में देखते हैं, जो एस्ट्रोलॉजी सीख रहे हैं उनको बता दें कि जैसे आप ये जानते हैं कि ये जो घर होता है, जैसे ये घर है एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ये घर फिक्स होता है, चाहे उसके प्लानेट आगे पीछे हो, ये घर फिक्स होता है। उसी प्रकार इसमें ये नंबर फिक्स होता है और इसके ग्रह फिक्स होते हैं। इसके चार्ट के ग्रह चेंज हो सकता है अपना नंबर एस्ट्रोलॉजी में, लेकिन ये नंबर में, numerology में जो है ये चार्ट में नंबर जो है वो फिक्स होता है। ये नंबर जैसे चार पाँच नौ तीन आठ एक पाँच सात छः, ये जो है ये फिक्स होता है, ये चेंज नहीं होता है। अब इस घर का जो काम है, ये इसमें चार जो है ये राहु का है, ये मंगल का है, ये चंद्रमा का है, ये घर केतु का है, ये शुक्र का है, ये सूर्य का है, ये बुध का है और ये गुरु का है और ये शनि का है। दोस्तों, इसके बाद अगर हम इसके कोण की बात करते हैं, जब हम वास्तु पे जाते हैं, किसी भी व्यक्ति का एस्ट्रोलॉजी देखकर कोई आदमी वास्तु बताता है या वास्तु को देखकर उस आदमी के व्यक्तित्व के बारे में बताता है। वास्तु के बारे में आप जानते हैं कि किसी व्यक्ति का वास्तु कभी भी 80 परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगर वो होता है 80 परसेंट से ज्यादा, अगर उसने उसने वास्तु दोष को अच्छा कर रखा है 80 90 से ज्यादा, तो क्या होगा कि जब वो अपने घर से निकलकर बाहर जाएगा, जब वो अपने घर से निकलकर बाहर जाएगा तो उसे प्रॉब्लम होगी उसकी अपने लाइफ में, क्योंकि जहां पे वो जाएगा, किसी रिश्तेदार के पास में अगर जाता है तो उसे प्रॉब्लम होगा। अगर उस रिश्तेदार का घर का वास्तु अगर 40 या 45 पे है तो उस व्यक्ति को हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम पर्सनली हो सक, हो सकता है। अब हम इस चार्ट के बारे में अगर हम बात करते हैं तो इसमें हुआ कि राहु जो है ये पूर्व, ये जो दिशा होता है ये इसका पूर्व का दिशा होता है, ये पश्चिम का दिशा होता है, ये उत्तर का दिशा होता है और ये दक्षिण का दिशा होता है। पूर्व और दक्षिण ये जो राहु जो होता है ये अग्निकोण का होता है, दक्षिण और पश्चिम का जो होता है नेतृत्व कोण, नैतिक नेतृत्व कोण का होता है और ये जो होता है पश्चिम और उत्तर ये वायव्य कोण का होता है और उत्तर और पूर्व ये जो कोण होता है वो ईशान कोण का होता है। अब ये सब का जो कार्य कार्य है, चार्ट का कार्य, वो क्या होता है वो मैं पहले भी बता दे, दिया था और अभी भी समझने के लिए थोड़ा सा आपको हिंट दे देता हूं कि ये जो होता है घर, ये वेल्थ का होता है, यानी कि धन अगर है तो अच्छा आएगा इसमें ऐसे व्यक्तियों के लिए। अगर ये घर होता है तो ये होता है फाइनेंस का, फाइनेंस का घर, किसी भी व्यक्ति के फाइनेंस को देखा जाता है इस नंबर से। अगर आगे इस पर बात करते हैं तो ये दूसरा घर यानी कि चंद्रमा हुआ, इससे आपका आदमी के मैरिज को देखा जाता है। ये इसका नाम लोसो ग्रिड होता है, लोसो ग्रिड ये चार्ट होता है, आप जानते होंगे। अगर ये सातवां यानी कि ये केतु का है, इससे चाइल्ड बच्चे का भी देखा जाता है किसी भी व्यक्ति का। ये बुध यानी कि रहस्य के बारे में बताता है, ये आदमी कितना नॉलेज है, नॉलेजेबल है, इसके बारे में ये घर बताता है। ये गुरु होता है जो आदमी के उच्च शिक्षा के बारे में एक्सप्लेन करता है। ये शनि होता है ये, और ये फाइनेंस के बारे में भी, फैमिली के बारे में भी बताता है। ये है, ये, ये नॉलेज के बारे में बताता है किसी भी व्यक्ति का। यह है यानी कि ये कैरियर के बारे में किसी भी व्यक्ति का एक्सप्लेन अच्छी तरह से करेगा कि अगर यहाँ पे एक नंबर है तो करियर उसका अच्छा होगा। और अगर इसकी हम बात करते हैं तो ये helping friend, helping friend, help करने वाले व्यक्ति के बारे में ये छठा घर बताता है। अब है कि हमने आपको इसके बारे में ओवरऑल बता दिया कि इसका काम क्या-क्या होता है और कहाँ-कहाँ किस जिंदगी में ये काम करता है। दोस्तों इसका लाइफ में बहुत जरूरत होता है अगर आप इसे सीख लेते हैं, क्योंकि ये बहुत वास्ट है, हम आपको बेसिक ही बता रहे हैं। इस पर बहुत अच्छा आप इसका डीपली अगर नॉलेज अगर आप लेते हैं तो इससे बहुत अच्छा सिर्फ नंबर देखकर बहुत कुछ दूसरे व्यक्ति के बारे में सिर्फ आप बता सकते हैं, सिर्फ आपको नॉलेज लेने की जरूरत होती है। अब हम इसका डेट ऑफ बर्थ जो है, डेट ऑफ बर्थ और नेम, डेट ऑफ बर्थ जो है पहले हम यहाँ पे फिक्स करेंगे। आपका डेट ऑफ बर्थ कुछ भी हो सकता है, उसको ही यहाँ पे आपको फिक्स करना है। तो जैसे एक है तो एक यहाँ पे हम एक डालेंगे, आठ है, सिर्फ नंबर वाले घर में ही आपको डालने का है। अगर हम आठ डालते हैं तो आठ कहाँ पे है, तो आठ यहाँ पे है, इसका आठ है तो हम आठ डाल लेंगे यहाँ पे।
अगर हम बात करते हैं आगे चार का है तो चार अगर हम बात कर लेते हैं तो चार कहाँ पे है, ये हुआ चार, तो यहाँ पे आ गया चार। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे एक का, तो एक किधर है, एक यहाँ पे है, तो एक मैंने एक बार डाल चुका है, एक एक बार और दे, देंगे nine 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 लिखे। उसके बाद उसके बाद देखेंगे एट, फिर तो फिर से हमको एट यहाँ पे डालना है, यानी कि आप फिर एक, तो फिर यहाँ पे एक। अब देखो दोस्तों, इसमें दो बार रिपीट होना, तीन बार रिपीट होना, ये भी बहुत कुछ बताता है। किसी के नाम को, नाम का जो सम होता है वो भी बहुत बहुत कुछ बताता है। लेकिन हम आगे के वीडियो में जब हम आपको numerology सिखाएंगे, नंबर के बारे में हम आपको एक्सप्लेन करेंगे, तो उसमें आपको डीपली बताएंगे। लेकिन ओवरऑल हम इस पे आपको कवर करने का कोशिश करते हैं कि ओवरऑल अगर हम कोशिश करते हैं कवर करने की, तो जैसे आपने इसको यहाँ पे बैठाया है उसी हिसाब से आप पता लगा सकते हैं। जैसे भी आपने इसको बैठाया है उस हिसाब से, जैसे कि इस जिसका ये डेट ऑफ birth है उनका जो होगा वेल्थ अच्छा होगा, यानी कि वो शारीरिक फिट हो गए, उनमें कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बाद बात कर लेते हैं ये नौ का, यानी कि ये जो होता है फाइनेंस स्थिति भी उनका सही होगा। ओवरऑल अगर हम देखते हैं तो फाइनेंस स्थिति जो जिनका डेट ऑफ birth होगा उनका फाइनेंस स्थिति भी बहुत अच्छा होगा। हम बात कर लेते हैं आठ की, तो ये जो होता है ये होता है नॉलेज का, इनका शनि है तो ये नॉलेज भी अच्छा ऐसे व्यक्तियों को देगा। ये न्याय जो पूर्वक काम जो होता है, न्याय का जो काम होता है, ये अच्छा तरह से ये कर सकते हैं, इनमें कोई प्रॉब्लम, अच्छे वकील बन सकते हैं ये भी, क्योंकि वकील बनने का क्या है कि इनमें शनि भी सही दिख रहा है, यानी कि आठवें नंबर में दो बार आया है, और इनका कैरियर यानी कि जो ये घर होता है ये कैरियर ऐसे ये जल तत्व में आता है। लेकिन अगर हम कैरियर की अगर हम बात करते हैं तो इनका कैरियर भी अच्छा होना चाहिए। और न्याय से रिलेटेड अगर वकील बनते हैं तो इस रिलेटेड में इनको अच्छा सपोर्ट मिल सकता है, ऐसे व्यक्तियों को इसमें आगे जा सकते हैं, इन्हें प्रॉब्लम नहीं होगा। तो दोस्तों इस हिसाब से जो डेट ऑफ birth है इस हिसाब से आप अपने बारे में पता लगा सकते हैं कि कैसे क्या है और नहीं है। हाँ, कुछ कमेंट जब मैंने पहला वीडियो डाला था तो कुछ कमेंट आया था कि क्या numerology से इसका कोई मतलब कि ASTROLOGY से कोई वास्ता numerology का है। दोस्तों अगर आप ASTROLOGY सीखे हुए हैं या सीख रहे हैं तो हम आपको बता दें कि अगर किसी भी व्यक्ति का यहाँ पे सपोज करें कि हम बात कर लेते हैं इनके कैरियर के बारे में, सूर्य, अगर हम सूर्य पहले नंबर की बात कर लेते हैं तो किसी भी व्यक्ति का अगर आप देखेंगे कि यहाँ पे कोई भी ग्रह है तो इनका जो मालिक होगा वो इस घर में जरूर होगा। यानी कि यहाँ पे सूर्य जो है, ये सूर्य अब ज्यादातर देखा जाता है कि अगर आपको सूर्य और बुध अगर यहाँ पे है तो बहुत अच्छा करियर के लिए बहुत अच्छा होता है। तो अगर आप अगर आपका सब कुछ है यहाँ पे, डेट ऑफ़ बर्थ है, टाइम है, प्लेस है, तो आप इससे देखकर भी ये सिर्फ चेक कर सकते हैं कि ये सही है या गलत है। बहुत अच्छा होता है, जिनको पता नहीं होता है, एस्ट्रोलॉजी नहीं सीखे हुए हैं, वो इस चीज को सीखकर किसी के बारे में आसानी से बता सकते हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा ले, जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। और अगर आपके पास में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं, हम आपका जवाब देने का कोशिश जरूर करेंगे। धन्यवाद।
क्या आप कर्म करके थक चुके हैं या बुरी से बुरी समस्या में फंसे हुए हैं? जिंदगी की हर समस्या के समाधान के लिए हमारे पंडित जी आपके साथ हैं। अगर आपको अपनी कुंडली, हैंड एनालिसिस या वास्तु की कोई भी समस्या है तो आप कॉल कर सकते हैं। आपसे ली गई राशि हम गरीबों की मदद के लिए आपके सामने लगाते हैं, जो कि चैनल में आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।